अब ही हमारे conductor का हमने commission के through करवाया है उसका result आने वाला है ड्राइवरों की भर्ती घो है हम ततकाल करने जा रहे हैं उस प्रक्रिया को हम आगे ब्राने जा रहे हैं तो driver का भी और conductors का भी इसना किया है कि अयोद्या को बसे जलाएंगे तो अलागि बहुत नंबा रूट है लेकिन छे बसे जो हैं, छे रूट जो हैं, हम अयोद्या के लिए नेगोशेट कर रहे हैं बसे जो हैं, कुल बसे हम उननी सो के आसपास बसे हैं, इलेक्रिक हमारा है उसमें फ्लीट में डालना है अगले चार साल के अंदर निगम ने जो है दोजार चौविस के दोराद जो है, नौसो दो लोगों को रोजगार दिया और अभी हमारे कंड़क्टर्स का हमने कमिशन के तुरू करवाया है, उसका रिजाल्ट आने वाला है ड्राइवर की, ड्राइवरों की भरती जो है हम तत्काल करने जा रहे हैं, उस प्रक्रिया को हम आगे ब्राने जा रहे हैं तो ड्राइवर का भी और कंड़क्टर्स का भी है और जो करुणा मुलक है हमारे पास उस में से 76 लोगों को हम जल्द ही नौकरी देने जाने हैं छेतर के आसपास लोग जो हैं उनको हम नौकरियां देंगे इनमें स्थान हैं दार्मिक स्थान हैं उनके नाम पर जो हैं यह पर दूरे खिमाचल पतेश में चली और एक लंबी चौड़ी एकसरसाइज करने के बाद इनमें पंताली बस सेवाए तो हरी दूआ किये है और जैसा कि आपको मालूम है कि हमने फैसला किया है कि अयोद्या को बसीज जलाएंगे तो हला कि बहुत लंबा रूट है लेकिन छे बसीज जो है छे रूट जो है हम अयोद्या के लिए नेगोशेट कर रहे हैं वहां की सरकार के साथ ताकि हमारी बसीज वहां पे जा सके अलेक्टिक बसीज खरीटने की बोर्ट ने सिधार्तिक तोर पे अफ्रूबल दी है और लगभग जो हमारी बसीज जो है कुल बसे हैं हम उन्नी सो के आस पास बसे है एक इलेक्टिक जो बेड़ हमारा है उसमें फ्रीट में डालना है अगले हमने इस साल के लिए 307 बसीज जो है 327 बसीज खरीटने का फैसला किया है और जिन में कुछ बाल्बो बसीज भी बेड़े में शामिल की जाएंगी तो इस साल से जो हम हरित राज्या की बात करते आए हैं उसमें उसको आगे बढ़ाते हुए HRTC ने पहल की है कि इस साल हम 327 बसे इसमें शामिल करेंगे और उसके लिए हमारी जो बस परचेज कमेटी की सिभाशे थी वो बोर्ड ने एक्सेप्ट की हैं और उन्होंने काफी देर तक मन्थन करने के बाद इस वारे में हमें रिकमेंडेशन देजी थी और इन बसेज में क्योंकि लगेज स्पेस नहीं होता है तो लगेज के लिए जो है समान के लिए भी शेश प्रवधान करके इनको चलाया जाएगा ताकि माचल परदेश के लोगों को जो है मदद हो सके